मंगलवार दोश्ट दूर कर अखंड सौभाग्य दिलाती हैं मंगला गौरी सौभाग्य प्रदानकर जीवन को मंगला मेद बनाने वाली भगवती मंगला गौरी का प्राचीन मंदिर बना रस के बाला जी भाट के उपर स्थित हैं मंगला गौरी के इस पावन पीठ को काशी का उच शिखर माना जाता है इस सिद्ध पीठ की विशेशता है कि माता के दरबार से कोई खाली हाथ नहीं लोटता मंगला गौरी हार उस व्यक्ति की इच्छा पूर्ण करती है जो उनके दरबार में पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ पहुचता है दर्शन से दूर होती है विवासबंधी बाधाय माहियता है कि भगवती के इस प्राचीनेवा सिद्ध मंदिर में पूजा अर्चना करने से विवाह में विलंब या फिर किसी प्रकार की बाधा दूर हो जाती है जिन कईयाओं के विवाह में देर होती है या फिर तमाम कोशिशों के बावजूद उनका विवाह नहीं हो पाता उनके लिए माता का दर्बार एक वर्दान के रूप में है मामगलागौरी सौभागे विवन मंगलवार की प्रदान दीवी हैं और जो लड़की साथ चोदा 21 मंगलागौरी के दर्शन करता है उनका विवाह निश्चित और पर अतिशीग्र हो जाता है माता को चड़ाय जाती है हल्दी की माला विवाह में हो दिक्कतों को दूर करने के लिए मामंगलागौरी की मूर्ती पर 40 दिन तक सिन दूर चड़हने और मांगलिक दोश्च दूर करने के लिए माता को हल्दी की गाट की माला चड़हने का विधान है इसके लिए मांगलिक कईया को माता के दर्बार में साथ्या 14 मंगलवार जाकर विधी विधान से पूजा अर्चना करनी होती है मंगलवार दोश्ट से मिलती है मुक्ति श्रावन मास के हर मंगलवार कुस्तिया अखंड सौभागय की कामना से मांगवरी का वरत रखती है मांगलिक कईयाओं के लिए यह वरत और वर्दान की तरह साबित होता है जो तिशियों के अनुसार मंगलागा और रिकावरत करने से मांगलिक दोश्ट समाप्त होता है और कईयां के विवाह के योग बनने लगते हैं